हाँ जी, नहीं क्लियर हुआ एग्जाम, रह गया, कोई प्रॉब्लम थी, कुछ ऐसा हुआ जो बियॉन्ड योर कंट्रोल था, कोई कमी रह गई, कोई ऐसा इशू जो अब आपको पता है शायद आप ठीक कर सकते थे, या कोई ऐसा इशू जो आपको लगता है आप बिल्कुल ठीक नहीं कर सकते थे। क्या आपकी यही सिचुएशन है? If yes, then this video belongs to you. Hi everyone. Before we really move in further, let me introduce myself. My name is Pankaj Dhingra, and as you all know me by now, I am a proud FinTrammer. बच्चे, आज ना मुझे आपसे बहुत सारी बातें करनी है और दिल से दिल वाली बात करनी है आज। I really want to talk on heart to heart today because of late I met a student who was so good in terms of you know what he was doing at that point in time, but unfortunately result didn't came up in his favor, and जो मैंने उस दिन सुना, it was really heartbreaking. I spoke to him, and of course he was the guy who used to be the one very much serious in the class, always there in terms of answering the questions, always there in terms of responding back what the teacher always needs. But जब result देखा उसने तो result positive नहीं आया, और result positive ना आने से he was really really down at that point in time. I met him last week, and when I met him, I was stunned to see his motivation level in terms of you know where he was. He was completely bogged down to an extent that उसने बोला कि मुझे सर अब ACCA ही नहीं करनी है, मुझे आगे ही नहीं जाना है, मुझे करना ही नहीं है। क्या ये सिचुएशन आपको भी कभी फील हुई है किसी भी कारण से, किसी भी रीजन से? If yes, then you really really need to see this. कोई भी, and I can tell you, कोई भी जिसने भी कोई प्रोफेशनल कोर्स किया, forget about ACCA, कोई भी प्रोफेशनल कोर्स किया है, he would not be the one who would not have faced a burnt like this. सब बच्चों ने कभी ना कभी किसी ना किसी शेप एंड फॉर्मेट में ये फेज गो थ्रू किया होता है, चाहे वो फेल हुए हो या नहीं भी फेल हुए हो, तो कोई और कंसर्न आएगा उनकी लाइफ में, बट कोई ना कोई कंसर्न जरूर आता है। अब आपके पास बेटे दो चॉइस है, एक तो कि मैं बहुत बॉक डाउन हो जाऊं और मैं कोर्स छोड़ने की बात करूं, मुझे नहीं करना सर एक्स वाई जी। दूसरा स्टूडेंट वो है बच्चे जो अपने को संभाले, किसी भी तरह से संभाले। आप मैच्योर्ड बच्चे हो, आप बड़े बच्चे हो, अपने आप को संभाले और अपना सेल्फ असेसमेंट करे। Self assessment to an extent कि जो गलती हुई है ये कहाँ हुई है, कहां पे गैप है, क्या इशू है। And I can tell you generally जो बच्चे फेल होते हैं, barring of course the issues which are beyond your control, मैं टेक्निकल इश्यूज को आपके बियॉन्ड मानूंगा, बट जो प्राइमरीली जो इश्यूज बच्चों में देखे गए हैं जिस वजह से बच्चे कभी कभार एग्जाम क्लियर नहीं कर पाते हैं, वो चार इशू हैं बच्चे। या तो बच्चे मैं अपना पूरा का पूरा सिलेबस कवर नहीं कर सका किसी भी तरह से, हो सकता है मुझे टाइम नहीं मिला हो, हो सकता है मैं उतना अच्छा टाइम नहीं दे पाया हूं, हो सकता है मैं टाइम दे पाया बट मैं कवर पूरा नहीं कर पाया, या कोई भी और कारण हो सकता है, कोई फैमिली इमरजेंसी भी हो सकती है, and so on and so forth. तो या तो बच्चे आपने सिलेबस पूरा नहीं किया, या आपने सिलेबस तो बच्चे पूरा कर लिया बट आपने उन टॉपिक्स के ऊपर, उन कॉन्सेप्ट्स के ऊपर क्वेश्चन ही नहीं करे बच्चे। किसी भी कारण से हो सकता है आपने उसको जरूरी नहीं समझा, या आपको लगे क्वेश्चन आसान है, या आप पहले से देख चुके थे, कोई भी कारण हो सकता है। आपने बच्चे दूसरा रीजन भी हो सकता है कि आपने क्वेश्चन ही ना किया हो। तीसरा रीजन बच्चे जो मुझे लगता है आज की डेट में बहुत प्रोमिनेंट होता जा रहा है, वो ये कि बच्चों ने पास्ट एग्जाम पेपर्स नहीं देखे होते हैं। बच्चे हमने कॉन्सेप्ट समझ लिया, सिलेबस एरिया देख लिया, हमने कुछ उसके ऊपर क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर डाले, बट हमने पास्ट एग्जाम पेपर ही नहीं देखा, हमने समझा ही नहीं कि जो एग्जामिनर है वो हमसे क्या एक्सपेक्ट करता है, हमें किस तरह का क्वेश्चन देता है, हमें कैसे चाहता है कि हम पढ़ें और उसको आंसर करें। ये बहुत प्रोमिनेंट और बहुत कॉमन मिस्टेक है जो बच्चों में आती जा रही है। एंड चौथा जो I think is something which is very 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 common in any and every professional nowadays who is working somewhere is कि हम मॉक एग्जाम ही नहीं देना चाहते हैं। हम अपने आप को एग्जाम से पहले एग्जाम कंडीशन में डालना ही नहीं चाहते हैं, हम देखना ही नहीं चाहते हैं कि वो जो मुझे एग्जाम देना है वो कैसा नजर आएगा। और ख़ासतौर पे क्योंकि अब कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है तो it is all the more warranted कि आप कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम को देखो कि शुरू कैसे होता है, उसकी फंक्शनैलिटीज़ क्या होती हैं, उसकी फंक्शनैलिटी से मैं काम कैसे करूंगा, जब मैं वहाँ लिखूंगा तो मुझे किन किन चीज़ों का ध्यान देना है, and so on and so forth. ये चारों गलतियां सामने आती हैं अगर आप जेनरिकली बच्चों को देखो कि ये सारे इश्यूज के वजह से बच्चे पास नहीं हो पाते हैं। अब एक तो कारण हुआ है बच्चे, सर मैंने करना ही नहीं है, मुझे सोचना ही नहीं है, मेरे को देखना ही नहीं है। दूसरा कारण हुआ है बच्चे कि आप अपनी हिम्मत जुटाओ, दोबारा से बांधो अपनी हिम्मत को, दोबारा से खड़े हो जाओ और बोलो सर ठीक है ना सर, हो गई ना गलती, ये प्रॉब्लम रही होगी सर, ये इश्यूज हो सकते हैं सर, अब मैं देखता हूं ना सर, मैं अपनी पुरानी गलतियों को सुधारता हूं ना सर, मैं देखता हूं सर कि मैंने अपना सेल्फ असेसमेंट करने के बाद जो एरियाज निकाले हैं अगर उन पे मैं काम करता हूं तो क्या ये दिक्कत मुझे दोबारा आती है, क्या ये दिक्कत मेरे साथ दोबारा रिपीट होती है। एक कारण तो ये है बच्चे कि आप बिल्कुल और बिल्कुल अपने आप को आज की डेट में इस चीज को लेके प्रिपेयर हो जाओ कि भाई जो हो गया वो हो गया, अब मैं उसकी तरफ देख के रो के बैठ के कुछ भी पाने वाला नहीं हूं। मुझे अब, अब अपनी बेल्ट को दोबारा से टाइट करना है, दोबारा से अपनी एक सेल्फ असेसमेंट करके अपनी मिस्टेक्स को कवर अप करना है और बिंदास तरीके से एग्जाम को फोड़ के आना है। आपके पास दोनों चॉइसेस हैं बेटे, या तो बॉक डाउन हो जाओ, बैठ जाओ, डीमोटिवेट हो जाओ, फील्ड चेंज कर लो, कुछ और कर लो, या तो ये सोच लो, या गेम में वापस आओ, buckle up your belt, come up again, see what you have done wrong, work on things that you really need to improve on, and fortify the exam. Choice आपके पास है बेटे। मैं आपकी जगह था जब, तो मैं भी इन दोनों एरियाज में शिफ्ट करता रहता था, but I somehow, of course with the guidance of the mentors that I had that point in time, finally chose on this side the table. मैंने उन सब गलतियों पे काम करने की कोशिश करी, कितनी कर पाया नहीं कर पाया <laughs> मुझे नहीं पता, but at least I was able to clear this exam in the best possible way. अगर आप भी करते हैं तो शायद आप तक भी वो सफलता जरूर पहुंचेगी। मुझे बहुत जरूरी लगा इस वीडियो को बनाना, बिकॉज जब मैं उससे मिला I was really down. In fact उसको देखने के बाद I was feeling very demotivated that you know we really have to do something for you guys to really be here and talk to you heart to heart and tell you कि बच्चे ये बचपना नहीं करना है, दोबारा से खड़े हो जाओ, अपनी हिम्मत जुटाओ और बैंड बजा दो। बैंड बजेगा और जरूर बजेगा। आपको सिर्फ अपनी हिम्मत दोबारा जुटानी है, अपनी जो गलतियां करी हैं उनके ऊपर काम करना है और फोड़ के आना है। बात समझ में आती है? बिल्कुल आती है sir. Hmm, seems you're liking the video. If yes, then why don't you subscribe to our channel FinTram Global to keep getting all these videos and the updates. Do press the like button, my friend. It really motivates us, and share it with all your friends. I would, I would really end up over here. I would again say towards the end, बच्चे ये टाइम बिल्कुल और बिल्कुल हारने का नहीं है। अपनी हिम्मत जुटाओ, दोबारा से आगे बढ़ो। I am sure success will be yours. अगर आप में से किसी बच्चे को ऐसा कोई और रीजन भी लगा जो मैंने कवर नहीं किया, आप प्लीज कमेंट बॉक्स में मुझे लिखो। I would certainly pick it up and of course share it in the next video. And of course, students who will be seeing this video can also read those issues, can also read those concerns. There would be some concerns that would be beyond your control. If you'll write them and of course share it with me, I'll try giving you as much as possible the solution for it. तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then, best of luck. This is Pankaj Dhingra signing off.